हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने YouTube की सबसे शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है गाइस। जिसने भी SSC Stenographer का पेपर दिया था उसके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी मैं आपके लिए लेकर आया हूं। आपकी answer key आ चुकी है गाइस। answer key के बाद से सभी ने अपने आंसर मिला भी लिए होंगे answer key से, और सभी के मन में सवाल चल रहा है कि हमारी expected cutoff कितनी जाएगी answer key के बाद की। कट ऑफ मैंने डाली थी पर बच्चों को जो है कंफर्म नहीं हो रहा था कि वो ग्रुप सी की है या ग्रुप डी की है। तो गाइस मैं आपको ग्रुप सी ग्रुप डी की अलग अलग बता रहा हूँ कि आपकी कट ऑफ क्या जाने वाली है SSC Stenographer की। अगर आपके इतने मार्क्स आ जाएंगे गाइस तो ये समझ लेना आपका स्किल टेस्ट में जाना तय हो गया है, तो आप स्किल टेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। और ये जो कट ऑफ बताऊंगा गाइस मैं प्री की बताऊंगा, जो आपका प्री एग्जाम हुआ है यानी टायर फर्स्ट हुआ है SSC Stenographer का। तो गाइज अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो exam 4U चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको यहीं पर देखने को मिलेगी exam 4U चैनल पर। तो गाइज सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि आपकी ग्रुप सी की क्या रहने वाली है कट ऑफ। तो ग्रुप सी की कट ऑफ क्या रहने वाली है प्री की। अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी में है गाइस, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 135 से लेकर 135 नंबर के लिए जाने वाली है आपकी कट ऑफ। और ये गाइस ग्रुप सी की है, ये भी आप नोट कर लें, बाद में कंफ्यूज मत होना ग्रुप सी और ग्रुप डी की क्या क्या है। अब बात कर लेते हैं गाइस आपकी ओबीसी की। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो 125 से लेकर 130 नंबर आपके लिए सफिशिएंट होंगे। वहीं ईडब्ल्यूएस की बात कर लेते हैं गाइस, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट वालों के लिए 115 से लेकर 124। गाइस आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आप कहां से हैं, कौन सी शिफ्ट में आपका पेपर था और आपके नंबर कितने बने हैं, ताकि हमें भी पता चल जाए कितने बच्चों का जो है सिलेक्शन होने वाला है। वही बात कर लेते हैं एससी कैंडिडेट वालों के लिए 110 से लेकर 117 नंबर। और वहीं बात कर लेते हैं एसटी कैंडिडेट वालों के लिए, एसटी वालों के लिए 100 से लेकर 108 नंबर आपके लिए सफिशिएंट होंगे गाइस। इतने नंबर हैं तो तैयारी शुरू कर दें स्किल टेस्ट की। ये आपकी ग्रुप सी की थी। वहीं बात कर लेते हैं गाइस आपकी ग्रुप डी की। डी के लिए अनरिजर्व कैंडिडेट अगर आप हैं तो 122 से लेकर 129 नंबर आपके लिए सफिशिएंट होंगे। गाइस <coughs> वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो फटाफट से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें exam 4U चैनल को, और बेल आइकन को ऑन कर लें, और वीडियो को शेयर जरूर कर देना अपने सभी दोस्तों के पास जिसने भी SSC Stenographer का पेपर दिया है। वही बात कर लेते हैं गाइस अब ओबीसी कैंडिडेट की। ओबीसी कैंडिडेट वालों के लिए 117 से लेकर 124 नंबर, और ये answer key के बाद की कट ऑफ है गाइस।
अब बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस वालों के लिए। ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 80 से लेकर 86 नंबर सफिशिएंट होंगे गाइस। ये ग्रुप डी की है। और बात कर लेते हैं एससी कैंडिडेट वालों के लिए पिचानवे से लेकर 102 नंबर आपके लिए सफिशिएंट होंगे और वहीं एसटी वालों के लिए तिरानवे से लेकर 100 नंबर सफिशिएंट होंगे। कट ऑफ आपकी ठीक ठाक जा रही है, बिल्कुल भी कम नहीं जा रही है। तो जिसका भी पेपर अच्छा है कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना किस डेट में था आपका और आपकी शिफ्ट क्या थी और आप कहाँ से है और आपके नंबर कितने बन रहे हैं answer key के बाद, किस कैटेगरी से आप हैं, तो कमेंट बॉक्स में गाइस ये जरूर बताना। मन में काफ़ी सवाल चल रहे हैं बच्चों के कि हमारा स्किल टेस्ट में नंबर आ जाएगा या नहीं आ जाएगा। तो गाइस जो इतने नंबर लेकर आ रहा है स्किल टेस्ट की तैयारी आज से ही शुरू कर देना। इतने नंबर है तो बिल्कुल भी देरी मत करना, वरना स्किल टेस्ट में रह जाओगे। तो स्किल टेस्ट की तैयारी आज से ही शुरू कर देना। गाइस वीडियो हेल्पफुल हुई है तो फटाफट से लाइक कर दें, वीडियो को शेयर जरूर कर दें अपने सभी दोस्तों के पास जिसने भी SSC stenographer का पेपर दिया है। और अगर आप चैनल पर नए हैं गाइस तो पहली बार वीडियो देख रहे हैं exam 4U चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको ही देखने को मिलेगी। सटीक जानकारी आपको यहीं पर मिलेगी, हंड्रेड परसेंट करेक्ट इन्फॉर्मेशन। तो गाइज इस वीडियो में इतने, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।